अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको जो आपके इस्लामियात के अकॉर्डिंग जो इम्पोर्टेंट आपके क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस के अलावा इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं पूरी बुक में, उनके बारे में बताऊंगी कि आपकी पूरी बुक में कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। सो let's start. क्या हम आज फाइव क्लास की आपकी बुक से जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी उनको वन बाय वन देखते जाएंगे और ये मैं आपको मार्क करवाती जाऊंगी। ये देखते रहेगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और पूरे स्कूल्स में, मतलब जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हों या प्राइवेट सेक्टर, उन दोनों सेक्टर्स में आपके लिए ये इंपॉर्टेंट होंगी चीज़ें और इंशाल्लाह पेपर्स में भी यही आएंगी। तो let's start. हमारे पास जो यहाँ पे बाब अव्वल आ रहा है वो है कुरान मजीद और हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो पहला जो हमारे पास बाब अव्वल है उसमें हिफ्ज़ कुरान, मतलब फ़र्स्ट चैप्टर हमारे पास आ जाता है हिफ्ज़ कुरान, जिसमें डिफरेंट आयात आती, सॉरी डिफरेंट सूरतें आती हैं, जिसमें पहली सूरत है अलम तारा कैफ़ा, सूरत फ़ील। नेक्स्ट हमारे पास जो सेकंड सूरत आ रही है वो सूरत है ली राफिर कुरैश, सूरत कुरैश। और जो हमारे पास थर्ड सूरत है वो है आयतुल कुर्सी। सो ये जो तीनों हैं ये आपके नाज़रा कुरान के हवाले से इम्पोर्टेंट हैं। इनको वैसे भी मतलब हम मुसलमान हैं, हमें ये ज़ुबानें याद होनी चाहिए। तो ये हमारे पास ये तमाम जो तीनों सूरतें हैं ये इम्पोर्टेंट हैं आपकी। उसके अलावा हमारे पास ये जो सूरत का यहाँ पे चार्ट दिया गया है कि सूरत का नाम, मक्की, मदनी और पारा नंबर, सूरत आयात की तादाद, ये नॉर्मली आप सबको पता होनी चाहिए। नाज़े में ये चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं। डिफरेंट स्कूल्स, मतलब कुछ स्कूलों में नाज़े के अंदर ये चीज़ें पूछी जाती हैं और कुछ में नहीं पूछी जाती, तो ये भी इसको भी लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारे पास जो सेकंड चैप्टर आ जाता है वो है हिफ्ज़ तर्जमा, कि हमारे पास जो सूरतें गिवन हैं उनको तर्जमा के साथ आपने याद करना है। तो ये भी हमारे पास नाज़ा पोर्शन ही है। नाज़ा पोर्शन के अंदर ये चीज़ें आती हैं, जिसमें हमारे पास आपकी बुक के अंदर दिया गया है अत्तहियातु और उसके अलावा सूरत जो है रहमान वो हमारे पास गिवन है, जिसके अंदर हमारे पास अत्तहियातु और आपके उसके अलावा जो सूरत फ़ातिहा है वो गिवन है। तो इनको इनके तर्जमे के साथ अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये इजी भी है। और उसके अलावा दुरूद शरीफ गिवन है, दुरूद शरीफ को भी याद कर लीजिएगा। ये आपका नाज़े के हवाले से ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोनों जो आपके चैप्टर हैं अलिफ और बे। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस चैप्टर में आपको हदीस के बारे में बताया गया है कि डिफरेंट जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं उनकी दो तरह की हदीसें थी, एक कौली और एक फ़ेली। कौली जो उन्होंने ज़ुबान से बयान की गई हो और फ़ेली जो उन्होंने करके दिखाया हो, ये दो तरह की हदीसें होती हैं। तो यहाँ पर उन्होंने मतलब आयात के साथ हदीस जो है ये भी आपका नाज़े का चैप्टर है, मतलब नाज़े के हवाले से ये आपका इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा जो नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है दुआएं, ये भी आपका नाज़े में इन्वॉल्व होता है। नाज़े का जो पोर्शन होता है उसके अंदर ये आपका लिया जा सकता है, जिसमें आपके सफ़र की दुआ, घर में दाखिल होने की दुआ, घर से निकलने की दुआ, ये आपकी ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया यहाँ से आपका जो बाब दोम है ईमानियात और इबादत, यहाँ से आपके चैप्टर स्टार्ट हो रहे हैं, जिसमें फर्स्ट चैप्टर है आपका आखिरत। इस पे पूरे चैप्टर में आखिरत के बारे में बयान किया गया है। इसमें आपके जो mcqs हैं ये आपके इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट mcqs हैं, जिनको आप अगर लर्न कर लें तो ये इजी भी है। अगर आप इनको स्टोरी की तरह या इस्लाम दीनी बात की तरह इसको याद करें तो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। उसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास फिलिंग the blanks और हमारे पास आ जाते हैं शॉर्ट क्वेश्चन। तो शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन में आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनके बारे में आपको बता देती हूँ। जैसे कि हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन आ गया, इसमें आपका जो इम्पोर्टेंट है वो हमारे पास आ गया आखिरत पर ईमान रखने का क्या मतलब है। आपका जो अलिफ वाला क्वेश्चन है ये आपका इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास जो आ गया आखिरत में कामयाबी का इंसार किस बात पर है, ये आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया तफसीली लॉन्ग क्वेश्चंस आपके। इन दोनों लॉन्ग क्वेश्चन में जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो आपका अलिफ वाला है, जिसमें लिखा हुआ है कुरान और हदीस की रोशनी में आखिरत की अहमियत बयान करें। यह आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लॉन्ग क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। सो इनको भी याद इनको याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारे पास आ गया सेकंड चैप्टर, जिसमें ख़त्म नबूवत और अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस चैप्टर की रीडिंग लाजमी, हर चैप्टर की, बल्कि इसकी नहीं बल्कि हर चैप्टर की लाजमी रीडिंग किया करें। रीडिंग से ये होता है कि कुछ क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं आपको रीडिंग के अंदर ही क्लियर हो जाते हैं, और जो स्टूडेंट्स हैं उनकी रीडिंग, एक तो रीडिंग बेस्ट होती है, सेकेंडली इसका फ़ायदा आपको क्या होता है कि मोस्टली जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो स्टूडेंट्स को ऐसे ही याद हो जाते हैं रीडिंग करने से ही। आप अगर क्लास में मतलब वहाँ पे देख भी रहे हो तो टीचर आपसे पूछें कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर है, अगर आपने रीडिंग की हो तो बगैर आपको याद किए भी उसका पता होता है कि अच्छा इसका ये आंसर बनता है। तो पेपर्स में भी आपके लिए यही आसानी रह जाती है, इसलिए रीडिंग जो है वो लाजमी हर चैप्टर की किया करें। नेक्स्ट हमारे पास mcqs आ गए। mcqs जैसे कि आपको पता है ये सारे मोर ईजी हैं और इम्पोर्टेंट भी हैं, इनमें से कहीं से भी आपका आ सकता है। फिलिंग the blanks भी इसी तरह। नेक्स्ट जो आपके शॉर्ट क्वेश्चंस आ गए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन में जो आपका most short important short question है वो हमारे पास आ गया सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी क्यों ज़रूरी है। उसके अलावा सुन्नत नबी का मफहूम बयान करें, ये आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया तफसीली लॉन्ग क्वेश्चंस, जिसमें आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो सुन्नत नबी इबादत और मामलात में हमारी किस तरह रहनुमाई करती है, ये आ गया। सो स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास आ गया थर्ड चैप्टर, जिसमें हमारे पास ज़कात आ गया। ज़कात का तारुफ, ज़कात की अहमियत और फजीलत, इनको सबको लाजमी रीड किया करें। मैं ये बार बार कह रही हूँ कि रीडिंग चैप्टर की लाजमी किया करें जैसे ही क्लासेस स्टार्ट होती हैं। लेकिन जब कि आप पेपर्स के दिन हैं तो आप इसकी एक्सरसाइज जो है वो अच्छे से याद करें, और अगर हो सके टाइम मिले आपको पेपर्स में तैयारी के साथ साथ तो इसके साथ साथ लिख के भी प्रैक्टिस किया करें। जो आ, मतलब लिखने से आपका जो माइंड में है वो बात रह जाती है, वो भूलती नहीं है।
सो, इसमें आपके जो मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो हैं ज़कात की फ़र्ज़ियत के बारे में एक आयत का तर्जमा, उसके अलावा साहिब निसाब किसे कहते हैं और माशरे में गुर्बत का ख़ात्मा कैसे मुमकिन है। ये तीनों जो हैं आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस थे। उसके अलावा जो लॉन्ग क्वेश्चन है, लॉन्ग में आपका ज़कात के चंद फ़ायद और माशरती असरात की तहरीर करें, ये आपके लॉन्ग इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड चैप्टर आ गया जिसमें जुम्मतुल मुबारक की फजीलत आ गया। जुम्मतुल मुबारक की फजीलत इसकी चैप्टर आ गया, इसमें रीडिंग आ गई और नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसके mcqs। mcqs अगर आपने रीडिंग की होगी अच्छे से तो आपको mcqs वैसे ही क्लियर हो जाएंगे और फिलिंग the blanks भी ऐसे ही हैं। इनको याद कर लीजिएगा क्योंकि डिफरेंट स्कूल्स गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो वहाँ पे उनके डिपेंड करता है कि वो किसके अकॉर्डिंग मार्क्स आपके किस तरह से डिवीजन करते हैं, mcqs ज़्यादा करते हैं या फिलिंग the blank ज़्यादा देते हैं, मार्क्स की डिवीजन उन्होंने कैसे करनी है। उसके अलावा मैं आपको शॉर्ट और लॉन्ग जो आपके इंपॉर्टेंट हैं, जो कि मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये 90% चांसेस होते हैं कि ये आपके आ सकते हैं पेपर्स में, वो आपके मैं बता रही हूँ। अब ये आपका जो थर्ड चैप्टर है इसमें आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट आ गया जुम्मतुल मुबारक, जो नमाज जुम्मा के बारे में कुरान मजीद की एक आयत का तर्जमा लिखें। उसके अलावा हमारे पास आ गया योम जुम्मा की फजीलत के बारे में एक हदीस मुबारक तहरीर करें। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसी तरह तफसीली जवाब। तफसीली जवाब जो आपके लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उसमें आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो जुम्मतुल नमाज जुम्मा की माशरती फ़वाइद तहरीर करें, यह आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन था। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया ईदैन। ईदैन में आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन आंसर्स हो गए। शॉर्ट क्वेश्चन जो है इसमें आपके ये आ गया, ये ईदैन के मौके पर हम गुरबा और मसाकिन के साथ कैसे पेश आना चाहिए। उसके अलावा ईद की नमाज के खुतबे में मुसलमानों को किन बातों का दर्स दिया जाता है। ये दो आपके लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास जो लॉन्ग क्वेश्चन है उनमें आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है ईदैन की अहमियत और आदाब वाज़ेह करें। पहले वाला जो आपका ये वाला क्वेश्चन है ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया बाब सोम, जिसमें हमारे पास सीरत तैयबा आ गई, जिसमें सबसे फर्स्ट चैप्टर आपका है मिराजुन नबी। अब मिराजुन नबी में जो आपके क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट हैं वो कौन से है। उसके अलावा ये जो आपका बुक में ग्राफ दिया गया है कि पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे आसमान और पांचवें, छठे, सातवें आसमान पर कौन कौन से अंबिया कराम पाए जाते हैं, मतलब वहाँ पे किन किन से मुलाकात हुई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये भी ग्राफ आपका इंपॉर्टेंट है, ये आपका कॉलम की फॉर्म में भी आ सकता है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया क्वेश्चन आंसर्स, mcqs आ गए। उसके अलावा कॉलम मिलाएं, ये आपके वही कॉलम जो अभी मैंने आपको बताया वही उसी को कॉलम की फॉर्म में दिया गया है। जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो उसमें आ गया सफ़र मिराज से हमें क्या सबक मिलता है, सिदरतुल मुंतहा क्या है, और उसके अलावा बैतुल मामूर कौन सी जगह है। ये तीन आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट जो लॉन्ग आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसमें आपका आ गया मिराजुन नबी का पस मंज़र अपने अल्फाज में तहरीर करें। ये वैसे बहुत कम आता है पेपर्स में क्योंकि ये लॉन्ग हो जाता है और उसके अलावा बच्चों के लिए लिखना भी मुश्किल होता है, तो फिर भी आप एक पस मंज़र देख लीजिएगा क्योंकि इसमें जो सेकंड आपका क्वेश्चन है सफ़र मिराज के बारे में जानने के बाद कुफ़ार मक्का का क्या रद्द अमल था, ये भी क्वेश्चन आपका इस क्वेश्चन के अंदर क्लियर हो जाएगा। तो अगर आप फर्स्ट वाला याद कर लेते हैं तो आपका सेकंड का भी आंसर उसमें आ जाएगा तकरीबन। नेक्स्ट हमारे पास आ गया सेकंड चैप्टर, जिसमें बैतुल उक़बातुल ऊला सानिया आ गया, जिसमें आपके जो इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो हैं आपके शॉर्ट क्वेश्चन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के बारहवें साल के सहाबा को मौलम बनाकर भेजा और क्यों। नेक्स्ट हमारे पास आ गया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन बातों पर बैत ली। ये आपके दो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन थे। नेक्स्ट हमारे पास जो तफसीली लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उसमें आपका इंपॉर्टेंट आ गया बैतुल उक़बा उला सानिया से क्या नताइज हासिल होते हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास जो चैप्टर आ गया वो है हिजरत मदीना। हिजरत मदीना के आपके जो इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक को किन अल्फाज में तसल्ली दी, और उसके अलावा कुफ़ार मक्का ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक के हवाले से क्या ऐलान किया। और लॉन्ग क्वेश्चन जो आपके इम्पोर्टेंट हैं वो हैं हिजरत मदीना में हज़रत अबू बकर रज़ी तआला अन्हा के किरदार की वजाहत करें। हमारे पास नेक्स्ट चैप्टर आ गया मवाख़ात मदीना। मवाख़ात मदीना में जो आपका इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो हैं मवाख़ात मदीना से क्या मुराद है, और उसके अलावा हज़रत साद बिन रबी रज़ी तआला अन्हा ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी तआला अन्हा से क्या कहा, ये आपका इम्पोर्टेंट है। और उसके अलावा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार और मुहाजिरीन के दरमियान मवाख़ात का रिश्ता क्यों कायम किया, ये आपके दो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट हमारे पास लॉन्ग क्वेश्चन आ गए। लॉन्ग क्वेश्चन में जो आपका इंपॉर्टेंट वाला है वो है मवाख़ात मदीना की अहमियत और असरात बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास आ गया मस्जिद नबवी। मस्जिद नबवी इस चैप्टर में जो आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके शॉर्ट क्वेश्चंस आ गए वो हैं मस्जिद नबवी की फजीलत एक हदीस मुबारक में तहरीर करें, उसके अलावा सहाबे सुफ़्फ़ा कौन थे। ये आपके दो जो हैं वो लॉन्ग आपके शॉर्ट इम्पोर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट हमारे पास आ गया तफसीली जवाब तहरीर करें। इसमें जो आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो है मस्जिद नबवी की माशरती और तारीखी अहमियत वाज़ेह करें। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया मिसाक मदीना। अब मिसाक मदीना में जो आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन हैं उनके बारे में बताऊंगी कि आपके इंपॉर्टेंट जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो आ गया मिसाक मदीना से क्या मुराद है, उसके अलावा मिसाक मदीना के दीगर अकवाम के कौन से हकूक़ को तस्लीम किया गया। और इसमें जो आपका लॉन्ग इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट है वो है मिसाक मदीना के चंद अहम दफ़ात बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास आ गया गज़वात नबवी। गज़वात नबवी में आपका जो इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन है उनके बारे में बताऊंगी आपके।
ये हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन आगे, इसमें जो आपका इंपॉर्टेंट वाला है वो है ग़ज़वात नबी में हमारे लिए क्या सबक है, उसके अलावा ग़ज़वा खंदक का दूसरा नाम क्या है, और आपका ये भी आ सकता है कि जिहाद का क्या मतलब है। ये तीन आपके शॉर्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास लॉन्ग आ गए। लॉन्ग में हमारा आपका जो इम्पोर्टेंट है वो है ग़ज़वात नबी का तारुफ लिखें, तो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन था। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया बाब चहारम, जो कि हमारे पास है इखलाक व आदाब, और इसमें हमारे पास फर्स्ट चैप्टर आ गया रवादारी। अब रवादारी के जो आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन हैं वो हैं रवादारी के कोई से दो फ़ायदे तहरीर करें। उसके अलावा खुलफ़ाए राशिदीन रज़ी तआला अन्हा ने दूसरे मज़ाहब की इबादत गाहों की हिफाजत का दर्स कैसे दिया, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास तफसीली जवाब आ गए। लॉन्ग क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन में जो आपका इंपॉर्टेंट वाला है वो है कुरान हदीस की रोशनी में रवादारी की क्या अहमियत है, ये आपका लॉन्ग आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड चैप्टर आ गया वो है अफू दरगुजर और रहम दिली। इसमें आपका जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है हमारे पास ये आ गया फर्स्ट वाला अफू दरगुजर से क्या मुराद है, उसके अलावा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मनों के साथ कैसा तर्ज़ अमल अख्तियार किया। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह लॉन्ग क्वेश्चन आ गए। लॉन्ग क्वेश्चन जो आपके इंपॉर्टेंट वाले हैं वो हैं अमली ज़िंदगी में अफू दरगुजर और रहम दिली अपनाने के क्या फ़ायदे हासिल होते हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आ गया कफ़ायत शुआरी। कफ़ायत शुआरी में आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं उनमें हमारे पास आ गए हमारे पास फर्स्ट वाला कफ़ायत शुआरी से क्या मुराद है, और उसके अलावा फजूल खर्ची के बारे में कुरान मजीद में क्या हुक्म दिया गया है और इसराफ क्या है, ये तीन आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट हैं। नेक्स्ट हमारे जो लॉन्ग आपके इंपॉर्टेंट हैं वो हैं इसराफ के नुकसानात और दो सूरतें बयान करें, ये आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया है बाब पंजम, जिसमें हमारे पास जिसका नाम है हुस्न मामलात और माशरत। उसके फर्स्ट चैप्टर है इफ़ाए अहद। इफ़ाए अहद के जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं हमारे पास यहाँ पर वादे की पाबंदी के मुतल्लिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान तहरीर करें। उसके अलावा अहद शिकनी से क्या क्या नुकसान होता है, और जो आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है वो है इफ़ाए अहद की अमली ज़िंदगी में अहमियत बयान करें, यह आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड चैप्टर आ गया इस्लामी अखुवत। इस्लामी अखुवत में जो आपका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है अखुवत के मुतल्लिक एक आयत का तर्जुमा लिखें, और उसके अलावा दो दौरे हाजिर, और उसके अलावा हमारे पास आ गया दौरे हाजिर तनाज़ुर। हमारे पास उसके अलावा जो शॉर्ट क्वेश्चन है आपका वो है दौरे हाजिर तनाज़ुर में इस्लामी माशरे में अखुवत की क्या अहमियत है वाज़ेह करें। और हमारे पास जो लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया वो है अखुवत के दो फ़ायदे बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया चुगलखोरी। चुगलखोरी के जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं इसमें फर्स्ट वाला क्वेश्चन चुगलखोरी से क्या मुराद है, और उसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास आ गया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुगलखोरी के बारे में क्या फरमाया, ये आपके इंपॉर्टेंट है। और उसमें जो हमारे पास लॉन्ग इंपॉर्टेंट आपके आ गए हैं, लॉन्ग हमारे पास इंपॉर्टेंट वाला ये है फर्स्ट आपका क्वेश्चन इस्लाम में चुगलखोरी की मजम्मत किस तरह की गई है।
नेक्स्ट हमारे पास आ गया बाब शशम, जिसमें हमारे पास हदायत के चश्मे और मुशाहिर इस्लाम। इनमें फर्स्ट आपका चैप्टर आ गया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। इसमें आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है हमारे पास फर्स्ट वाला, जिसमें हमारे पास आ गया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का तारुफ बयान करें और उसकी दो खूबियाँ भी आ सकती हैं, ये भी वैसे इंपॉर्टेंट है। हमारे पास जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन आ गया हमारे पास वो इंपॉर्टेंट है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ तस्बीह में कौन कौन सी मखलूक शामिल होती थी, इनकी तस्बीह में तमाम मखलूक शामिल होती थी। उसके अलावा हमारे पास जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो है उनके मौज़ात तहरीर करें। तो ये दो आपके लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड चैप्टर आ गया हज़रत ईसा इब्ने मरियम। हज़रत ईसा इब्ने मरियम में जो आपके शॉर्ट लॉन्ग इंपॉर्टेंट है उसमें हमारे पास यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन आ गया आपका लोगों के लोगों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत क्यों की और उसके अलावा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा के तारुफ में दो जुमले तहरीर करें। और लॉन्ग क्वेश्चन जो आपका इम्पोर्टेंट है वो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने वालदा को गोद में लोगों के से क्या बात की, वालदा की गोद में लोगों से क्या बात की, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी तआला अन्हा, हज़रत अली के बारे में। और इसमें आपके जो क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट हैं वो आपका फर्स्ट क्वेश्चन आ गया हज़रत अली रज़ी तआला अन्हा की इल्मी फ़जीलत बयान करें और उसके अलावा हज़रत अली की सीरत से हमें क्या सबक मिलता है। ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और लोग जो लॉन्ग है आपका इसमें इंपॉर्टेंट वो है हज़रत अली की खिदमात बयान करें, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया सूफिया सूफिया कराम। सूफिया कराम में हमारे पास जो क्वेश्चन आंसर आपके इंपॉर्टेंट हैं वो है हज़रत दाता गंज बख्श हजवेरी की तसानीफ़ के नाम तहरीर करें और उसके अलावा शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने लोगों को क्या तलीम दी। और उसके अलावा हज़रत जलालुद्दीन रूमी, इनके बारे में भी पूछा जा सकता है कि इनकी वजह शोहरत लिखें। और जो आपका लॉन्ग इम्पोर्टेंट है वो है कोई से दो सूफिया कराम की इज़्ज़त अज़मत और किरदार के बारे में तहरीर करें, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया बाब हफ्तम, जिसमें हमारे पास इस्लामी तालीमात और असर हाजिर के तकाज़े, जिसमें फ़र्स्ट चैप्टर आपका आ गया हादसा से बचने की तदाबीर। ऐसे ये आपका पूरा चैप्टर जो है ये आपका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आपके इंपॉर्टेंट आ जाते हैं वो हैं नशा आवर चीज़ों के बारे में इस्लाम ने क्या हुक्म दिया है और उसके अलावा अपनी जान को हलाकत में डालने के बारे में कुरान मजीद की आयत का तर्जमा लिखें। और जो आपके लॉन्ग इंपॉर्टेंट हैं वो हैं आपके इस्लामी तालीमात की रोशनी में नागहानी आफात से बचाव की तदाबीर तहरीर करें, ये आपके लॉन्ग इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया पौधों और दरख्तों की अहमियत। पौधों और दरख्तों की अहमियत में आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं आपके शजरकारी के बारे में एक हदीस के मुबारक तहरीर करें और उसके अलावा आलमी हरारत के मसले से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए। और जो आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है वो है कुरान और सुन्नत की रोशनी में शजरकारी की अहमियत बयान करें, ये आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट्स ये थे आपकी फुल बुक में जिसमें आपके मैंने शॉर्ट और लॉन्ग आपको इंपॉर्टेंट आपको बताया कि आपके मतलब कोई भी स्कूल हो, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, उसमें आपके जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चंस हैं वो कौन से हैं, और उसके अलावा आप इसकी मतलब इन चैप्टर्स की फिलिंग द ब्लैंक्स, mcqs ये भी लाजमी याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये किसी भी मतलब ये 5 मार्क्स के भी आ सकते हैं, आपके 10 मार्क्स के भी आ सकते हैं, ये वहाँ पर पेपर बनाने वाले पे डिपेंड करेगा। So best of luck for your papers. उम्मीद है कि आपके पेपर्स अच्छे होंगे और आप इन सब तमाम जो आपके important long question short question बताए गए हैं इनकी अच्छे से तैयारी करेंगे। उसके अलावा जो पेपर पैटर्न है वो आपको कुछ वीडियोस में बताया गया है कि पेपर का जो आपका मतलब पेपर किस तरह से बना हुआ आ सकता है, तो आप उनसे भी रिव्यू देख सकते हैं कि अगर आपको ये मुश्किल है जानने में कि आपका किस तरह से या किस तरीके से पेपर आ सकता है, तो उसका भी एक सैंपल आपको दिया जा गया है। सो बेस्ट ऑफ लक, फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।